Good morning all of you. Good morning Anjali, good morning Aryan, Lipigya, good morning Shantanu, good morning Parth, good morning all. Okay, चलो तो आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन का लेक्चर फोर है और आज के इस लेक्चर में हम लोग यहाँ पे अब तक जो भी पढ़े हैं, ओके, उसका एक ओवरव्यू हम लेंगे with the help of slides. Need होगा तो once again as it is similar board पे वापस से आएँगे। ओके, तो आज की क्लास को स्टार्ट करने के पहले सबसे पहले हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट टास्क है वो ये है कि कल आप लोगों का टेस्ट है, सेवन ट्वेंटी मार्क्स का टेस्ट है शायद मुझे, एम आई राइट? हेलो, क्या आप लोगों का प्रिपरेशन हो गया है? ओके, तो फर्स्टली बेटा कल के पेपर को लेकर के कुछ क्वेरीज या कुछ डाउट्स हैं यदि आप लोगों के तो वो हम लोग देखते हैं, और साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस जो है एक न्यू पैटर्न टाइप जो है मैंने रखा हूँ, ठीक है, जो अभी तक के नहीं दिया वो भी अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा। और साथ ही साथ कल के टेस्ट में कैसे आप लोगों को अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना है ताकि स्कोर काफी अच्छा आए, उससे रिलेटेड भी कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे। और फिर फाइनली हम लोग आज का जो नेक्स्ट पोर्शन है, जो बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन वाला, जो अब तक हम लोग स्टडी किए उससे रिलेटेड हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, रिस्पॉन्स करेंगे सभी लोग जल्दी से। वेरी गुड। तो आज वैसे मैं आप लोगों को फोन म्यूट और अनम्यूट का एक्सेस दे रहा हूं, ठीक है। यदि किसी के कुछ डाउट्स है लास्ट चैप्टर को लेकर के तो आप लोग पूछ सकते हैं। यदि डाउट है तो ही फोन को अनम्यूट करेंगे, अपना क्वेश्चन करेंगे और क्वेश्चन होने के बाद फिर अपना जो आंसर है यदि आपको, ठीक है, उसके बाद भी डाउट आते हैं तो आप क्वेश्चन कीजिए, और नहीं आते हैं तो आप जो है नेक्स्ट डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं जल्दी से, क्योंकि उसके बाद मैं कुछ आप लोगों से क्वेश्चंस जो है वो पूछने वाला हूं।
समझ गए? तो वन बाय वन देखिए, ऐसे डायरेक्टली चांस नहीं मिलेगा कि आप फोन को अनम्यूट कर लो और क्वेश्चन कर पाओ। सबसे पहले हैंड रेज करना है, ठीक है। रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ेगा ताकि किसी भी टाइप का डिस्टर्बेंस ना हो, ठीक है। अदरवाइज मैं आपको यहाँ से परमानेंट ब्लॉक कर दूँगा फिर, तो फिर आप अपने पास से म्यूट अनम्यूट नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो रेज योर हैंड जिसके डाउट्स है, और उसके बाद ही आप क्वेश्चन जो है यहाँ पे कर पाओगे। तो जिसके भी डाउट है फर्स्टली बेटा हैंड रेज करेंगे। किसी का भी हैंड रेज नहीं हुआ है, मीन्स नो डाउट। चलो तो फाइनली नेक्स्ट पोर्शन पे चलते हैं। मीन्स आप लोगों का प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो चुका है, ओके। तो यहाँ पे बेटा ये जो एक क्वेश्चन है, चारों भी ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ लो, ओके। और इस चारों भी ऑप्शंस के अकॉर्डिंग मैं आगे क्वेश्चंस देने वाला हूँ। इसमें देखिए असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस हैं, जिसमें ऑप्शन ए जो है, ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा। तो इसमें आपका ये ऑप्शन ए है, ये बी, ये सी और डी। मीन्स आगे आने वाले जो भी क्वेश्चंस रहेंगे उनके आंसर्स आपको यही चारों ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देना है, ठीक है। तो स्टेटमेंट को अच्छे से एक बार पढ़ लो और उसके बाद क्वेश्चन मैं आप लोगों के सामने डिस्प्ले करता हूँ, फिर आप लोगों को उसका आंसर जो है वो देना होगा। So let's start now.
ओके, रीड कर लिए बेटा सभी लोगों ने। क्या दिया हुआ है यहाँ पर? यहाँ पे दिया है read the assertion and reason carefully to mark the correct option out of the option below. तो इसमें देखिए बेटा फर्स्ट ऑप्शन क्या दे रहा है। फर्स्ट ऑप्शन में ये है कि आगे चल के मैं आपको क्वेश्चन में एक असर्शन ये देने वाला हूं और इस असर्शन के साथ ही साथ उसका एक रीजन होगा, और ये असर्शन और रीजन जब होगा तो आपको दो क्वेश्चंस जो है इस तरह से मिलेंगे। देखो यहाँ पे एक असर्शन दिख रहा है और एक रीजन आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ठीक है, दिख रहा है ना बेटा आप लोगों को यहाँ पर ये एक असर्शन है और दूसरा यहाँ पर जो है वो क्या है, रीजन है, ठीक है। तो इस असर्शन और रीजन के अकॉर्डिंग यदि हम देखें तो यहाँ पे पहली चीज तो फर्स्ट आपके लिए क्या दिख रहा है यहाँ पर, फर्स्टली यहाँ पे असर्शन और रीजन जो दिए हुए हैं, ऐसा हो सकता है कि दोनों भी ट्रू है। ऑप्शन वन यही कहता है, ऑप्शन बी भी यही कहता है कि असर्शन और रीजन दोनों भी ट्रू है, समझ गए। बट इसमें दो ऑप्शंस आते हैं मैच। अब दो ऑप्शन क्या होते हैं, जो आपको रीजन दिया है वो असर्शन के अकॉर्डिंग करेक्ट एक्सप्लेनेशन में आ रहा है, या फिर जो आपको रीजन दिया है वो असर्शन के अकॉर्डिंग करेक्ट एक्सप्लेनेशन में नहीं आता है। नॉट वर्ड देखो यहाँ पे दिख रहा है, समझ गए, या तो आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। इतना आप लोगों को वहां पे पहचानना है। ओके, अब ये होने के बाद फिर नेक्स्ट आपको ऑप्शन ए और बी नहीं लगते हैं, तब हम ऑप्शन कहाँ पे जाएंगे बेटा, सी पर जाएंगे। तो ऑप्शन सी क्या कहता है, असर्शन और रीजन दोनों भी फॉल्स है बेटा, ठीक है, ऐसा है क्या नहीं, असर्शन ट्रू है बट रीजन फॉल्स है। और ऑप्शन फोर्थ ये कहता है कि असर्शन और रीजन दोनों भी फॉल्स है। तो जब आपने असर्शन पढ़े और जब आपने रीजन पढ़े और आपको ऐसा लगता है कि ये जो दिया गया असर्शन है और जो रीजन है दोनों भी फॉल्स है, तो उस टाइम पे आपको ऑप्शन डी को मार्क करना पड़ेगा। किसे मार्क करना पड़ेगा उस टाइम पे आपको, ऑप्शन डी पर। जैसे कि एग्जांपल लेता हूं मैं, आपको ऑप्शन डी कैसे मार्क करोगे, ठीक है। तो ऑप्शन डी को मार्क करने के लिए जैसे कि फॉर एग्जांपल अभी हम लोग जो है यहाँ पे सर्कुलेटरी सिस्टम का स्टडी कर रहे हैं। तो अब देखो यहाँ पे मैं आपको ये बता रहा हूं कि सर्कुलेटरी सिस्टम में असर्शन ये है कि Formation of RBC very very important process for all human beings and RBC formation जो है इसकी वजह से एक हम ये कह सकते हैं कि ह्यूमन जो है, ठीक है, उसका लाइफ जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। ये असर्शन हो गया। रीजन, ठीक है, लाइफ बढ़ गया। रीजन क्या है? रीजन ये है कि आरबीसी का प्रोडक्शन जो है वो उसमें किडनी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब बताओ इसमें option A B C D क्या आएगा बताओ। नहीं बेटा, मेरे को यहाँ पे आपको ऑप्शंस बताना है। देखो इतना घुमा के दिया हूं मैंने आपको, मैंने इसलिए आपको हिंदी में ही समझाया बेटा, इस स्टेटमेंट को मैं इंग्लिश में भी दे सकता था। ओके, खुशी को, खुशी आप थोड़े से करीब हो, बाकी अभी तक किसी का भी आंसर नहीं मिला सही। बेटा मैंने यहाँ पे क्या कहा, for for the formation of RBC it is the very essential process and it is also very useful for the increase in our life style या और लाइफ। और सेकंड ऑप्शन है kidney are very important organ for the very important role play in the formation of RBC. तो बेटा मुझे ये बताओ कि पहली चीज तो आरबीसी का फॉर्मेशन से हमारी लाइफ बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही है? क्या आरबीसी फॉर्म हुआ तो हमारा लाइफ बढ़ेगा या कम होगा या कुछ भी नहीं होगा? तीन ऑप्शन बताओ, इंक्रीज होगा, डिक्रीज होगा या न्यूट्रल रहेगा। आर्यन का आंसर आया है, कोशिका, सेजल, अथर्व। अच्छा मुझे बताओ यदि आरबीसी का फॉर्मेशन नहीं हुआ तो क्या होगा? हम लोग ब्लड का स्टडी कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में। आरबीसी का फॉर्मेशन नहीं हुआ तो क्या होगा? आज प्रहलाद नहीं है क्या बेटा क्लास में? रिस्पॉन्स करो। हाँ वेरी गुड खुशी, गुड कोशिका।
हर्षिता गुड, योगेश्वरी बेटा, पार्थ और एक और कोई अथर्व शायद आप लोगों के दो क्वेश्चंस थे जो पेंडिंग रह गए हैं, मुझे बाद में फिर से क्वेश्चन करूँगे, ठीक है, मैं आंसर दूँगा आप लोगों के, ठीक, बाद में देखा था मैंने, बट क्वेश्चन हमारा स्टार्ट हो गया था। वेरी गुड बेटा, देखिए ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट अफेक्टेड होगा, प्रज्वल का आंसर आया है, क्षितिज ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, योगेश्वरी, मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट के आंसर यही आ रहे हैं, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अभी आप लोगों ने यहाँ पे ब्रीथिंग का स्टडी की हो, है ना, मतलब ये क्वेश्चन जो है हमारे किससे रिलेटेड है, ब्रीथिंग से रिलेटेड है, एकदम कंसेप्चुअल क्वेश्चन है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आई थिंक आज प्रहलाद क्लास में नहीं है ऐसा लग रहा है मुझे। तो देखिए बेटा, आरबीसी का प्रोडक्शन यदि नहीं हुआ तो ऑब्वियसली ना तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट होगा, पहली चीज, और फूड वैसे तो ब्लड आता है, हम स्पेशली आरबीसी की बात कर रहे हैं ना, वेरी गुड। तो आरबीसी का नंबर डिक्रीज हो जाएगा, आरबीसी का फॉर्मेशन नहीं हुआ तो मीन्स एनीमिया होगा, हीमोग्लोबिन भी कम हो जाएगा, और ऑक्सीजन जब प्रॉपर अमाउंट में बॉडी टिश्यू तक के नहीं पहुँच पाई तो पर्सन वीक हो जाएगा, प्रॉपर अमाउंट में ग्लाइकोलाइसिस नहीं हो पाएँगी, बॉडी में एनर्जी का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, इतने सारे रीजन हो सकते हैं। तो आरबीसी का प्रोडक्शन बेटा हमारे लाइफ जो है उसको बढ़ाएगा। तो जिन लोगों ने न्यूट्रल या डिक्रीज बोले थे, डिक्रीज तो किसी का नहीं आया था, कुछ लोग न्यूट्रल बोले थे, तो वो लोग गलत हो गए बेटा। तो इस तरह से असर्शन अब आप बताओ ट्रू है या फिर फॉल्स है? ये असर्शन था हमारा, ट्रू है, वेरी गुड, असर्शन हो गया true. Second thing, RBC production के लिए किडनी जो है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या ये सही है या गलत है? अब देखो इतने जल्दी ऑप्शंस पे भी चले गए, कैसे गलत है ये बताओ और कैसे सही है ये बताओ। किसी को वॉइस में एक्सेस चाहिए तो हैंड रेज कर सकते हो आप लोग। वेरी गुड अथर्व, अथर्व का एक्सप्लेनेशन भी बहुत सही आया है। वेरी गुड पार्थ। देखिए बेटा, आरबीसी प्रोडक्शन के लिए किडनी एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गन होता है। क्यों? क्योंकि आरबीसी फॉर्मेशन के लिए बेटा एक हार्मोन चाहिए, कौन सा? एरिथ्रोपोएटिन, जो कहाँ से आता है? किडनी से आता है। समझ में आ गया? और किडनी से आता है तो आरबीसी का प्रोडक्शन में किडनी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, तो रीजन भी ट्रू हो गया। अब आप मुझे ये बताओ, जब असर्शन और रीजन ट्रू है तो अब ऑप्शन, ऑप्शन डी और सी सही हो सकता है क्या? यस और नो?
नहीं होगा। समझ गए? मैं यार आप लोगों को ना वॉइस में एक्सेस दे रहा हूँ, मुझे मजा नहीं आ रहा, ठीक है। आप यस और नो में आंसर जो है और जो भी आंसर है आप फोन को म्यूट अनम्यूट करो और आंसर दो। अब मुझे बताओ जब असर्शन और रीजन ट्रू हो गया तो ऑप्शन सी और डी करेक्ट होगा क्या?
No sir.
नहीं होगा।
No.
No sir.
चलो तो अब यहाँ पे जब ये ट्रू नहीं होगा तो अब ऑप्शन ए और बी दोनों में से कोई एक हो सकता है। अब जब ऑप्शन ए और बी दोनों में से कोई एक हो सकता है तो क्या लगता है ऑप्शन ए आएगा या फिर बी आएगा?
B.
A.
बी आएगा,
A.
ए आएगा।
A. A sir.
चलो कुछ लोग ए वाले हैं, कुछ लोग बी वाले हैं, ठीक है।
Option B.
ऑप्शन चलो देखते हैं। अब देखो बेटा यहाँ पे ऑप्शन ए और बी को सिलेक्ट करना है तो अब हम लोग यहाँ पे ठीक है कंफ्यूज हो सकते हैं, क्योंकि देखो जब ऑप्शन सी और डी पे जाना है हमको तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि दोनों भी जब असर्शन रीजन फॉल्स है तो हम डी पे चले जाएँगे। दोनों में भी यदि हम देखें असर्शन ट्रू और रीजन फॉल्स है तो भी हमको समझ में आ जाएगा, उतनी दिक्कत नहीं होती है ऑप्शन सी और डी को मार्क करने में, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है ऑप्शन ए और बी को जब मार्क करना होता है। क्यों? क्योंकि दोनों भी सही है, बट दोनों सही है तो किस केस में सही आ रहे हैं, ठीक है। क्या असर्शन रीजन एक दूसरे के लिए बने हैं या फिर असर्शन रीजन एक दूसरे से बने नहीं है? तो ऐसे स्टेटमेंट में हमेशा ये याद रखना बेटा कि यदि असर्शन कहता है कि वो सही है और रीजन कहता है कि वो भी सही है, और असर्शन का रीजन पे या रीजन का असर्शन पे डायरेक्ट यदि कोई ना कोई इफेक्ट होता है, ठीक है, डायरेक्ट यदि कोई कांटेक्ट रहेगा तब ऑप्शन ए पे आएँगे हम, और डायरेक्ट कोई भी कांटेक्ट नहीं रहेगा तो ऑप्शन बी पे आएँगे। अब देखो कैसे, जैसे कि बेटा यदि हम लोग रीजन को बदल दे, या ऐसे टाइम पे क्या करना, रीजन को आप नेगेटिव कर देना, और रीजन को नेगेटिव करने पर देखना असर्शन पे कोई इफेक्ट होता है क्या। तो रीजन को जब हम नेगेटिव करते हैं और उस टाइम पे यदि असर्शन पे कोई इफेक्ट हुआ तो ये समझ लेना कि इसका आंसर ए है। और जब रीजन को हम नेगेटिव करें और असर्शन पे कोई भी इफेक्ट नहीं हुआ तो उस टाइम पे ये समझ लेना कि इसका आंसर बी आएगा, ठीक है। अभी ऐसे नहीं समझेगा, मैं आपको एक डेमो देता हूँ, ठीक है। शांतनु बेटा परमानेंट फोन को अनम्यूट नहीं रखना है, जब आपको वॉइस एक्सेस मिलेगा तब आप उसे यूज करो, अदरवाइज फिर म्यूट करो शांतानु, नहीं तो मैं परमानेंट ब्लॉक कर दूँगा ऐसे में, ठीक है। जब आपको वॉइस एक्सेस चाहिए, म्यूट अनम्यूट एक क्लिक पे होता है बेटा। हाँ, तो अभी देखिए यहाँ पे जैसे कि हम लोगों ने क्या, अभी हम रीजन को नेगेटिव करते हैं, ठीक है। किडनी कोई भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है आरबीसी के फॉर्मेशन में, ठीक है। तो उसके बाद भी अब मुझे ये बताओ, आरबीसी का फॉर्मेशन लाइफ को, लाइफ की एज, हमारे एज को बढ़ाएगा क्या? क्या फिर भी कंटिन्यू आरबीसी का प्रोडक्शन हो पाएगा क्या? किडनी कोई रोल प्ले नहीं कर रहा, किडनी ने दुश्मनी मोल ले ली आरबीसी से। किडनी बोलता है जब तू अपने जिंदगी जी, मैं तेरी कोई मदद नहीं करने वाला। तो अब भी क्या आरबीसी का प्रोडक्शन होते रहेगा? अब भी क्या लाइफ लाइन बढ़ते रहेंगे हमारी? नहीं। तो रीजन को जब हमने नेगेटिव किए तो डायरेक्टली असर्शन पे इफेक्ट हो गया है। तो इसका आंसर अब बताओ क्या होगा बेटा, ए या बी?
ए।
बाकी लोग वेरी गुड, ग्रेट।
ए। ए।
अब उम्मीद करता हूँ आपको ये वाला पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो अभी हम एक और डेमो ले लेते हैं, ठीक है। अब एक डेमो ऐसे लेते हैं कि जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे ब्रीथिंग को लेकर के क्वेश्चन समझ लेते हैं हम लोग, ठीक है। ब्रीथिंग में जैसे कि असर्शन जो है, ठीक है, असर्शन में हम लोग इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन और इंटरनल और एक्सटर्नल कॉस्टल मसल्स का हम देखते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या है, breathing are very very important mechanisms, ठीक है। और जिसमें इंस्पिरेशन का जो प्रोसेस है उसमें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्या चीज, इंटरकॉस्टल मसल्स एंड डायफ्राम, ठीक है। Breathing are very essential process and breathing ये सब असर्शन में ही है बेटा, ठीक है। और ब्रीथिंग के लिए बेटा इंटरकॉस्टल मसल्स और डायफ्राम, ठीक है, इंस्पिरेशन के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये हो गया असर्शन। फिर रीजन, रीजन यहाँ पे मैं ये कह रहा हूँ कि exchange of gaseous means external respiration जो कहाँ पर होगा, ये होगा कहाँ पे, एल्वियोलाई एंड ब्लड के बीच में। तो ये हो गया रीजन। अब बताओ इसका आंसर क्या आएगा, ए बी सी डी।
क्वेश्चन समझा या रिपीट करना है? असर्शन में ब्रीथिंग इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। ब्रीथिंग में इंस्पिरेशन का प्रोसेस जो है उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। क्या चीज? एक तो इंटरकॉस्टल मसल्स और दूसरा डायफ्राम। सेकेंड ऑप्शन हम कहाँ पहुँचे? XCHANGE जो हो रहा है मींस एक्सटर्नल रेस्पिरेशन जो कि एल्वियोलाई और कहाँ ब्लड कैपिलरीज के बीच में हो रहा है। असर्शन ट्रू, रीजन ट्रू या फॉल्स है बताओ।
Option B.
Option B. Option B.
Option B.
बेटा मुझे एक्सप्लेनेशन भी चाहिए, ए वाले क्यों ए बोल रहे, बी वाले क्यों बी बोल रहे?
Option B. Option B.
Because reason is not not affecting to assertion.
बेटा माइक को थोड़ा सा दूर रख के बोलो बेटा। चलो मैं समझाता हूँ यहाँ पे। पहली चीज तो देखो, मुझे ये बताओ, इंस्पिरेशन नहीं होगा तो गैसेस XCHANGE नहीं होगा, इस बात को मानते हो आप? दोनों तो करेक्ट है। चलो एक चीज तो समझ में आ गई है, ठीक है। Internal costal muscles, intercostal muscles जो है, मतलब इंटरकॉस्टल मसल्स और डायफ्राम तो इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं इंस्पिरेशन में, ये भी सही है, ठीक है। क्या आया मैसेज देखने दो, इंपॉर्टेंट, ओके गुड बेटा। हाँ तो इंटरकॉस्टल मसल से कॉन्टेक्ट हो रहा है तब जाके इंस्पिरेशन हो रहा है, इंस्पिरेशन हो रहा है तब जाके ही क्या हो रहा है बेटा, गैसेस XCHANGE हो रहा है। ओके, ट्रांसपोर्ट होगा तब जाके बेटा वो पार्शियल प्रेशर में डिफरेंस आएगा, पार्शियल प्रेशर में डिफरेंस आएगा तभी इंस्पिरेशन और फिर एक्सपिरेशन होगा। तो इंस्पिरेशन ही नहीं हुआ तो गैसेस XCHANGE भी नहीं हो पाएगा, समझ गए? तो ये तो बहुत बड़ा क्रिटिकल टास्क है कि इसमें हम ए आंसर पे आए या फिर बी पे आए। अब इतना समझाने के बाद अब आपको क्या लग रहा है बताओ, ए है या बी है? आंसर दो अभी।
A.
A.
B.
Confirm? Parth and Atharva B पे आ रहे हैं।
हम्म, देखिए बेटा एक बात हमेशा याद रखना, असर्शन और रीजन जब भी आप सॉल्व करो तो आपको एक अच्छा खासा नॉलेज भी चाहिए हमें, ठीक है। यहाँ पे XCHANGE ऑफ गैसेस एक अलग पार्ट है, इंस्पिरेशन एक अलग पार्ट है। असर्शन को हम नेगेटिव बना रहे हैं तो रीजन जो है वो नेगेटिव हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे यदि मैं आपको इसको उल्टा करके देता हूं, उल्टा करके मतलब कैसे, यदि इस क्वेश्चंस को मैं ऐसा देता हूं कि असर्शन को मैंने बना दिया सेकंड वाला पार्ट, मतलब असर्शन ये कहता है कि गैसियस XCHANGE जो है बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जो एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरीज के बीच में हो रहा है और ये एक्सटर्नल रेस्पिरेशन कहलाता है। और फिर इसका यदि मैं रीजन आपको दूं कि इसका रीजन ये है कि ब्रीथिंग एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है और इसमें इंटरकॉस्टल मसल्स और डायफ्राम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि जब ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो उसकी वजह से क्या है, इंस्पिरेशन होगा। समझ गए? तो यदि मैंने असर्शन रीजन की जगह को बदल दिया तो अब यहाँ पे जब आप ब्रीथिंग को नेगेटिव करते हैं, इंटरकॉस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होंगी तो इंस्पिरेशन नहीं होगा, और जब इंस्पिरेशन नहीं होगा तो गैसेस XCHANGE भी नहीं हो पाएगा। तो इस केस में बेटा ऑप्शन ए पे जाना है हमको, लेकिन मैंने पहला जो केस दिया उस केस में आपको ऑप्शन बी पे जाना है। क्यों? क्योंकि आप बेटा यहाँ पे गैसेस XCHANGE को आप नेगेटिव करो तो आपका गैसेस XCHANGE नहीं हो पाया तो भी बेटा मसल्स कॉन्ट्रैक्ट तो कर ही रही है ना, तो इंस्पिरेशन तो होगा ही होगा, उस पर कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो पहले केस में ऑप्शन बी आ रहा है और दूसरे केस में ऑप्शन ए आएगा। समझ में आ गया बेटा? चलो स्टैंडर्ड टाइप के कुछ क्वेश्चन अभी डिस्कस करते हैं हम लोग। ऐसा कोई पर्सन जिसको ये दोनों स्टेटमेंट अभी जो समझाया हो नहीं समझा हो? चलो तो ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बेटा जल्दी से। असर्शन ये कहता है कि process of conversion of complex food substance to simple absorbable form is called digestion. Reason कहता है कि biomacromolecule in food can not be utilized by our body in their original form.
Option A.
Option
A.
A.
Sir A.
Option A.
Okay, बाकी लोग
Option A.
Option A.
सभी लोग ए पर ही हैं।
बी।
चलो तो वेरी गुड बेटा, आप लोग यहाँ पे गलत हो गए क्योंकि इसका आंसर बी आएगा। क्यों बी आएगा आप समझ लो। यहाँ पे क्या बोला है, ध्यान से समझो बेटा। बायोमैक्रोमोलिक्यूल जो फूड में है can not be utilise by our body in their original form. ये एक बात अलग है। फिर process of conversion of complex food substance to simple absorbable form is called digestion. तो बेटा डाइजेशन एक प्रोसेस है जो कि फूड सब्सटेंस को सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करता है, तो असर्शन तो ट्रू हो गया। फिर बायोमैक्रोमोलिक्यूल मतलब एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है जो फूड का एक पार्ट है, जो फूड में होते हैं, तो हमारा बॉडी उसको ओरिजिनल फॉर्म में एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। तो ये असर्शन और रीजन दोनों सही है, लेकिन आप इस रीजन को नेगेटिव बनाओ और नेगेटिव बनाने के बाद क्या बेटा ये प्रोसेस में कोई इफेक्ट हो रहा है कि ये बताओ, पहले खुद ही बताओ आप ही। असर्शन रीजन ट्रू है बेटा, सभी लोगों का आंसर ए ही आया था, कोई भी आंसर बी पे नहीं आया था इसमें, ठीक है। आप देखो यदि बायोमैक्रोमोलिक्यूल्स यदि देखे फूड में जो है, जैसे कार्बोहाइड्रेट पॉलीसेकेराइड के फॉर्म में है, तो वो ओरिजिनल फॉर्म है उसका, तो हमारा बॉडी यूटिलाइज नहीं कर पा रहा। समझ में आ गया? तो उसका यूटिलाइजेशन से असर्शन पे क्या संबंध है बताओ? तब भी तो process conversion complex food substance simple absorbable form में होती है, वो तो डाइजेशन है ना, कोई चेंजेस नहीं आए यहाँ पर, तो इसलिए इसका आंसर जो है वो क्या आएगा, बी आएगा।
No relation. Yes. Sir A और बी में ये कंफ्यूजन है, एक बार बताइए।
ए और बी में कंफ्यूजन है। देखो बेटा असर्शन भी ट्रू है और रीजन भी ट्रू है। रीजन को आप बदलो तो असर्शन पे कोई इफेक्ट हो रहा है क्या, ये बताओ। यदि फूड यदि कॉम्प्लेक्स नहीं होता, ठीक है, देखो क्या है, biomacromolecule in food can not be utilise by our body in original form, तो ये तो ठीक है ना, हमारा बॉडी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को ओरिजिनल फॉर्म में यूज नहीं कर पा रहा है, यहाँ तक तो ठीक है। लेकिन प्रोसेस जो है बेटा कॉम्प्लेक्स फूड सब्सटेंस को सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस है उसे डाइजेशन कहते हैं। तो यहाँ पे ये जो असर्शन है इसमें एक प्रोसेस बता रहा है और यहाँ पे एक कंपाउंड है जिसको हमारा बॉडी ओरिजिनल फॉर्म में यूज नहीं कर सकता। तो ये असर्शन और रीजन जो है वो दोनों सही तो है, बट एक दूसरे से रिलेटेड नहीं आ रहे ना बेटा, क्योंकि इसको आप बदलोगे तो इस पे कोई अफेक्ट नहीं होने वाला, क्योंकि दोनों भी एक इंडिपेंडेंट यहाँ पे पार्ट दिया हुआ है, इसलिए इसका आंसर जो है वो बी आएगा। समझ में आ गया तो आगे बढ़ते हैं, किसी अभी भी पूछना है तो पूछ सकते हो।
क्लियर सर. Clear sir.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन का प्रैक्टिस ले रहा हूँ अभी आप लोगों से मैं, ठीक है। चलो ये वाला आंसर देंगे बेटा, हाँ बेटा, रिलेशन को ऑब्जर्व करना है बहुत अच्छी तरह से।
Option A.
बेटा आंसर वॉइस में मत दो ताकि बाकी लोगों को भी चांस मिले, नहीं तो लोग फिर इसका उसका आंसर कॉपी करेंगे। चलो, कुछ लोगों ने ए और कुछ लोगों ने बी दिया है, मतलब सी और डी नहीं हो सकता, ये कंफर्म हो गया है। हाँ पहले दे दिया है, अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ते हैं। Emphysema is a chronic disorder. One of the major cause of emphysema is cigarette smoking. यहाँ पे वन ऑफ मेजर कॉज बोल दिया बेटा, तो क्या एम्फीसीमा सिर्फ सिगरेट स्मोकिंग से ही होता है क्या? क्या दूसरा रीजन नहीं है क्या? बताओ। यहाँ पे वन ऑफ मेजर कॉज जो है यहाँ पे दिया हुआ है, बताएँगे जल्दी से।
Sir dust से हो सकता है।
इसका आंसर ए आएगा या फिर बी आएगा? हाँ, एयर पॉल्यूशन की वजह से भी हो सकता है। वेरी गुड, अभी सही हो आप लोग। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? B is the correct answer, क्योंकि एम्फीसीमा क्रोनिक डिसऑर्डर ये तो सही है, वन ऑफ मेजर कॉज बोला ना बेटा। तो यहाँ पे यदि पॉल्यूशन में यदि रहे, टोबैको की हम बात करें, सिगार वगैरह होता है, वहाँ पे सिर्फ उसने सिगरेट स्मोकिंग कहा है, तो सिगरेट के अलावा बेटा सिगार भी तो यूज करते हैं लोग स्मोकिंग के लिए, जहाँ पे एक टाइप ऑफ टोबैको स्मोक होता है वो, तो उससे भी तो एम्फीसीमा हो सकता है। समझ में आ गया? एल्वियोलाई को तो डैमेज करेगा ही। हाँ, यहाँ पे बेटा जब ऐसा क्वेश्चन है ना वन ऑफ मेजर ऐसा बोला उसने, तो उसमें हमको बाकी चीजों को भी याद रखना पड़ेगा। यहाँ पे बेटा ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक डेप्थ नॉलेज चाहिए होता है, ठीक है। असर्शन रीजन के क्वेश्चंस बेटा आ, अभी तक के तो इस साल तो एक भी असर्शन रीजन नहीं आया है, ठीक है। और जनरली ये क्वेश्चन एम्स में पूछे जाते थे, तो टेंशन नहीं लेना। लेकिन देखो गलती से यदि आ गया तो आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने का अप्रोच जो है वो मालूम होना चाहिए, समझ गए? इसलिए आज ये क्वेश्चंस जो है बेटा हम लोग आज डिस्कशन में ले रहे हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर देंगे बेटा। Maximum amount of carbon dioxide is converted into bicarbonate ion in RBC.
रीजन कहता है कि RBC contain a very high concentration of the enzyme carbonic anhydrase. अब देखते हैं इसमें कितने लोग सही होते हैं। फिर से मिक्स टाइप के आंसर आ रहे हैं। आर्यन पार्थ, आप आर्यन पर डिफरेंट है, आर्यन और प्रज्वल, बाकी लोगों के सेम आ रहे हैं। हर्षिता का भी थोड़ा सा अलग आया आंसर। ओके, ये क्वेश्चन का टेस्ट एक दिन नहीं लेना बेटा, कल के कल के टेस्ट में आ रही है सब क्वेश्चन, ठीक है। इसलिए मैं आपको आज प्रैक्टिस ले रहा हूँ। इसलिए मैंने क्या कहा, आज डाउट सेशन है। आप लोगों ने एनसीईआरटी और मैंने जो पढ़ाया हूँ ब्रीथिंग वो अच्छे से पढ़ लिए हो तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछो, मैं आपको आंसर दूंगा, और आप लोग नहीं पूछोगे तो मैं आज आप लोगों से क्वेश्चन पूछूंगा और डिस्कशन लूंगा, ठीक है। तो पहली चीज तो बेटा देखिए, लास्ट टेस्ट में क्या हुआ था, बहुत से स्टूडेंट जो है वो स्कोर कम कर गए थे। हमेशा याद रखना बेटा कि हमें एक तो स्पीड बहुत जरूरी है, ठीक है, और स्पीड के साथ ही साथ बेटा हमारे लिए एक्यूरेसी भी बहुत जरूरी है। एक्यूरेसी और स्पीड मीन्स क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि यदि आपने एक क्वेश्चन को सही किया तो आपके plus four minus plus four मिलेगा। यदि आपका एक क्वेश्चन गलत होता है तो डायरेक्ट माइनस फाइव हो जाते हैं आपके। क्यों माइनस फाइव होते हैं? क्योंकि देखो इस क्वेश्चन के बदले में आपको प्लस फोर मिलने वाले थे, वो तो नहीं मिलेंगे, बट ये गलत हो गया तो उसके बदले एक नेगेटिव माइनस माइनस वन होता है, तो उसकी वजह से डायरेक्टली एक क्वेश्चन पे आपका माइनस फाइव मार्क्स मिलता है। ये नहीं सोचना कि एक गलत हो गया तो हमें माइनस वन ही जा रहा है, ऐसा नहीं होता बेटा। एक्चुअली ये थोड़ा सा नीट का जो एग्जाम है, एक क्वेश्चन की गलती मतलब डायरेक्टली सीधे सीधे आपके माइनस फाइव पे इफेक्ट करता है, समझे? और जो रैंक आती है ना एग्जाम में, वो कैसे रहती है, तो रैंक देखो बेटा, जैसे कि सपोज आप लोग नीट का एग्जाम दे रहे हो और किसी स्टूडेंट का 650 स्कोर आया है और किसी स्टूडेंट का 645 स्कोर आया है, तो बेटा ये 650 से लेकर के कई स्टूडेंट ऐसे रहेंगे जो 650 वाले रहेंगे, कुछ स्टूडेंट जो रहेंगे वो 649 वाले रहेंगे, कुछ, ठीक है गलत हो गया, ठीक है 649 वाले रहेंगे, कुछ कैसे रहेंगे बेटा 648 वाले रहेंगे, कुछ कैसे रहेंगे 647 वाले रहेंगे। तो बेटा ये जो, जो एक एक नंबर जो होता है ना, एक नंबर पे सीधे सीधे 2000 का रैंक जो है नीचे गिरता है, ठीक है? और ग्राफ जो है बेटा ये ऐसे चलता है, ये इस तरह से, मतलब यहाँ पे जो रहेगा उसकी रैंक कम रहेंगी, लेकिन यहाँ पे जब आएगा ना तो उसकी रैंक बहुत ज्यादा होती है। तो 650 वाला तो रैंक उसके साथ जो है ज्यादा नहीं, 2000 से 2500 के रैंक में आएगा, लेकिन जिसका स्कोर 500 रहेगा ना तो 500 में सीधे सीधे 25,000 की रैंक हो जाएगी। तो 25,000 का सीधे रैंक आता है। तो ऐसा इफेक्ट होता है। तो एक एक नंबर जब कम होते हैं ना तो उसकी वजह से सीधे सीधे रैंक हमारा फिसलता है। इसलिए नीट के लिए बेटा हमें स्पीड और एक्यूरेसी बहुत जरूरी है। और आज का लेक्चर जो लोग अटेंड नहीं कर रहे हैं, बहुत अच्छी चीज बेटा मिस कर रहे हैं, क्योंकि फर्स्ट टेस्ट था आपका डाइजेशन का, डोंट वरी, टेंशन ना लो, हो सकता है कि आपके स्कोर कम आए होंगे, ठीक है, कोई बात नहीं, चलता है, ठीक है। वेरी गुड बेटा आर्यन, 315 मार्क्स मिले आपको बायो में, बायो में वेरी गुड, बहुत बढ़िया। और कितने थे बेटा? कोशिश करो कि आपके 300 प्लस मार्क आने चाहिए हमेशा हर टेस्ट में, ठीक है। और कितने थे 300 प्लस वाले, बताओ अपने अपने नेम। यस 320, वेरी गुड। और अथर्व 300 प्लस, वेरी गुड। और 3 स्टूडेंट है 300 प्लस वाले, रिया वेरी गुड। 280 आए मंदर, कोशिश करो इस बार 300 प्लस आए। और बाकी लोग चलो बहुत बढ़िया। तो देखिए बेटा 300 प्लस लाने के लिए पहली चीज तो जो नहीं आता है बिल्कुल हाथ नहीं लगाओ, कोई ऑप्शन फिल नहीं करना उसमें, नहीं तो सोचोगे कि चलो तुक्का मार देते हैं, अभी तक के तो हमको यही सिखाया गया है कि जो आता ठीक है, जो नहीं आता वो भी ठीक है। वेरी गुड पार्थ 320, आयुष 283, चलो बहुत बढ़िया। तो अब देखिए यदि आपने सोचे कि ये क्वेश्चन है ए बी सी डी कोई भी एक लगा देते हैं, एक लगा के आप डायरेक्टली अपना स्कोर माइनस फाइव कर रहे हो, ध्यान रखना, और आपके बाजू वाला यदि वो प्लस फाइव में जाएगा, ठीक है, तो कितना इफेक्ट होगा, ठीक है। बट ऐसा होता नहीं है, जो होता है यदि गलती किए तो माइनस फाइव और सही किए तो आपको सिर्फ प्लस फोर मिलेंगे। तो ये प्लस फोर में भी आपने कोई और गलती की है तो माइनस फाइव कितना बड़ा लॉस होता है ये सोच लो। ये चीज समझ में नहीं आती है, लगता तो ऐसा है कि बस सिर्फ एक ही गलत होगा ना, एक ही नंबर कटेगा, माइनस वन ही मिलेगा, ऐसा होता है। ऐसी गलती नहीं करना। क्वेश्चन ड्रॉप कितने कर सकते हैं बेटा, जब आपको इसको बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है और नौबत ऐसी आ रही है कि तुक्के मारना है आपको, तो तुक्के तभी मारो जब थोड़ा बहुत समझे, बिल्कुल नहीं समझे तो छोड़ दो, बिल्कुल हाथ भी नहीं लगाना है उसको, ओके। बट कोशिश करो कि मैक्सिमम क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है हमको और मैक्सिमम क्वेश्चन सही अटेम्प्ट करना है।
ठीक है, और समय के साथ हमें अटेम्प्ट करना है, तब जाके ही आप नीट में काफी अच्छा स्कोर कर पाओगे, अदरवाइज आपका स्कोर जो है वो नहीं बनेगा यदि गलती करते हो तो। इसलिए जो भी मैं बता रहा हूं उन चीजों को फॉलो करो और 300 प्लस मार्क आपको लेके आना है, पहले मैं बता रहा हूँ। ठीक है, मंडे को मैं आप लोगों से पूछूंगा कि बेटा ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनके 300 प्लस आए, ठीक है। और आप लोगों के लिए अगेन एक और टास्क दे रहा हूं मैं। टास्क ये है बेटा कि कल जब आप लोगों का टेस्ट होगा तो टेस्ट होने के बाद आपको ऐसा लग सकता है, ठीक है, कभी-कभी क्या होता है थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक या फिर टाइपिंग मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक्स हो गई और हो सकता है कि जैसे आपने क्वेश्चन नंबर 24 सॉल्व किए और 24 का आंसर आपने ए मार्क करके आए और आपको ए ही लग रहा है, बट आंसर की में बाय मिस्टेक वहां पे बी दिया है, तो इसमें बेटा आप लोगों को इस क्वेश्चन का नुकसान हो जाएगा। तो यदि आपको ऐसा लगता है, समझ गए, तो ऐसा लगता है तो ऐसे इसमें आप लोग कल ही मुझे मैसेज कर देना कि सर 24 का आंसर ए है बट बी दिया है, तो मैं आंसर की में करेक्ट करवा दूंगा, ठीक है। और जो फाइनल एक रैंक वाला जो लिस्ट बनेगा उसमें आपको सही आंसर के साथ जो है सही रिजल्ट के साथ आपका स्कोर दिखेगा। कल जो डिस्प्ले होगा, हो सकता है कि किसी का 280 स्कोर आ रहा है बट यहाँ पे प्लस फोर यदि करेक्शन के बाद बढ़ सकते हैं तो आपका 280 की जगह पे कितना हो जाएगा, 284 हो सकता है, समझ गए। तो आप लोग कल ही मुझे मैसेज कर देना कि सर ये क्वेश्चन एक बार चेक कर लो, हमको ये इस क्वेश्चन में डाउट आ रहा है, या फिर आपको श्योरिटी है कि सर इस क्वेश्चन का आंसर ए ही है, नहीं तो मैंने बोला तो आप क्या होंगे लाइन से मुझे मैसेज भेजोगे सर इसका ए है उसका बी है। तो पहले ध्यान रखना बेटा, यदि आपको उसमें श्योरिटी है कि ये पर्टिकुलर एक्स वाई जेड जो भी क्वेश्चन है इसका आंसर ए है बट बी दिया आंसर की में, तो ही मैसेज करना, नहीं तो ऐसे लाइन से मैसेज करोगे तो पहले अपने पास प्रूफ होना चाहिए कि इसका आंसर क्या है, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं इसी तरह से और इस क्वेश्चन का आंसर सॉल्व कर लिए होंगे बेटा। एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 30 सेकेंड सफिशियंट है बायो के लिए। बायो में एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सिर्फ और सिर्फ 30 सेकेंड में ही सॉल्व करना है, तब जाके आपका कुछ भला हो पाएगा, समझे। यानी कि 90 क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो और किसी इसमें गड़बड़ी होती भी हो तो 50 मिनट्स मैक्स टू मैक्स, इससे ज्यादा नहीं जाना है बायो में। नहीं तो आप सोचोगे कि 90 क्वेश्चन है इसको 90 मिनट दे देते हैं, ठीक है, तो फिर फिजिक्स और केमिस्ट्री में आपका बंटाधार हो जाएगा बेटा फिर, समझ गए, क्योंकि फिजिक्स के लिए ज्यादा टाइम बचाना है तो बायो से आप टाइम कवर कर सकते हो। 45 मिनट सफिशियंट है, ठीक। हाँ, एक क्वेश्चन छोड़ने के बाद आपका ना तो माइनस वन होगा नहीं कुछ होगा। यदि किसी क्वेश्चन को छोड़ते हो तो आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं होंगी, लेकिन जो प्लस फोर मिलने वाले थे वो भी नहीं मिलेंगे और माइनस वन भी नहीं मिलेंगे। तो आपका माइनस फाइव का लॉस नहीं होता है, मतलब क्वेश्चन को गलत करने से अच्छा छोड़ना ज्यादा पुराता है। ठीक है, ठीक है, सबसे पहले बायो सॉल्व कर लो और जल्दी सॉल्व हो गया तो मैक्सिमम टाइम मिलेगा बेटा, ऐड भी नहीं होगा सब्सट्रैक्ट भी नहीं होगा। हाँ बेटा ठीक, सबसे पहले आप बायो सॉल्व कर सकते हो। कुछ लोग पहले फिजिक्स सॉल्व करते हैं, लेकिन फिजिक्स सॉल्व करने बैठे तो बायो और केमिस्ट्री का पूरा टाइम खा जाता है। तो आप सबसे पहले बेटा बायो सॉल्व कर लो। यदि केमिस्ट्री न्यूमेरिकल नहीं है तो फिर केमिस्ट्री सॉल्व करो और फिर फिजिक्स सॉल्व करो। लेकिन बेटा याद रखो, फिजिक्स सॉल्व करने के लिए आपको टाइम जो है वो कंज्यूम करके रखना है। ठीक है, यानी कि आपने बायो के क्वेश्चन को 45 मिनट से लेके 50 मिनट्स में सॉल्व कर लिए, ठीक है, और आपको यदि 180 मिनट्स मिला है तो इस 180 मिनट्स में यदि हम देखें तो 90 मिनट्स एक्चुअली बायो को के होते, कई लोग ये मान के चलते हैं, और 90 मिनट्स फिजिक्स और केमिस्ट्री के होते हैं, जिसमें 45 मिनट्स केमिस्ट्री और 45 मिनट्स फिजिक्स के होते हैं। बट ऐसा नहीं करना है, आप बायो को 45 मिनट्स देके सॉल्व कर लो, तो उसका जो टाइम बचा उसमें कुछ टाइम आप केमिस्ट्री को दे दो। केमिस्ट्री को 45 की जगह पे आप 60 दे सकते हो। ठीक है, 60 और 50 कितना हो गया देख लो, 110। तो 110 के बाद सीधे सीधे आपके पास कितना टाइम बच रहा है, आप एवरेज लगा लो, 70 मिनट्स आप फिजिक्स को दे सकते हैं, मतलब 70 से 80 मिनट्स फिजिक्स के लिए बचा के रखो। समझ गए? तो 70 से 80 मिनट्स यदि फिजिक्स को मिला तो आप पीस ऑफ माइंड से हाईली कंसंट्रेट होकर बहुत अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। ठीक है, ऐसा सॉल्व करना, क्योंकि फिजिक्स में न्यूमेरिकल आते हैं बेटा, और न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। ओके, समझ में आ गया? ठीक है, more than one hours of physics के लिए जाओगे बेटा तो आप बायो और केमिस्ट्री में पूरा बंटाधार कर दोगे, ऐसा भी नहीं करना है, ऐसी गलती बिल्कुल नहीं करना है। टाइम कैलकुलेट अच्छे से करो। ठीक है, बायो को देखो बेटा, कुछ ऐसे क्वेश्चन आ गए तो बायो में बेटा थोड़ा सा टाइम ज्यादा चला जाएगा। हर क्वेश्चन आप थर्टी सेकंड में सॉल्व नहीं कर सकते। हर क्वेश्चन को थर्टी सेकंड में सॉल्व करने के लिए आपको एनसीईआरटी को दस बार पढ़ना पड़ेगा बेटा, और दस बार पढ़ने के बाद एनसीईआरटी को रट लेना पड़ेगा, एकदम घोट लो बेटा, तब जाके एक क्वेश्चन को आप थर्टी सेकंड में नहीं, आप पांच सेकंड में भी सॉल्व कर सकते हो। समझे? इसलिए मैं क्या कहता हूँ, हंड्रेड परसेंट बायो के लिए आपको एनसीईआरटी ही पढ़ना है, जितना एनसीईआरटी घोट सकते हो घोटते जाओ। समझ गए? बिल्कुल पेज नंबर के साथ, पैराग्राफ के साथ, कौन सी लाइन पे क्या लिखा है वो आपको याद हो जाना चाहिए एनसीईआरटी का। यदि ऐसा हो गया ना तो आप 720 में से आप मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर पाओगे।
समझ गए बेटा? आपने भले पूरे पढ़ लिए हो, कल के टेस्ट में समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है, क्या होता है। सिर्फ पूरे पढ़ लेने से कुछ नहीं होता है, एनसीईआरटी को पढ़ना नहीं है, घोट लेना है, मैं पहले बता रहा हूँ, क्योंकि आपने इसे पूरा पढ़ लियो एनसीईआरटी, एक महीने के बाद आपसे पूछूँगा तो आपको कुछ याद नहीं आएगा। बिल्कुल ऐसा पढ़ लो कि कुछ भी आए, कहीं से भी आए, बिल्कुल रटा होना चाहिए और बिल्कुल क्वेश्चन अच्छे होना चाहिए, ठीक है। कोशिश करो कि 360 आउट ऑफ 360 लेके आओ आप। एनसीईआरटी आपने पढ़े हो ना, अपने आप को चैलेंज करो कि इस बार हम 360 आउट ऑफ 360 लेके आएँगे, समझ गए। और 360 लाने के लिए बिल्कुल घोटना है हमको, एनसीईआरटी भी घोटना है, और मैंने जितने क्लास लेक्चर्स जो बताया हूँ, क्लास में जो नोट्स बताया हूँ उसको घोटना है, मॉड्यूल्स को भी पढ़ना है, तब आप 360 पहुंचोगे। नहीं भी आ रहा तो 300 प्लस का टारगेट रखो, ठीक है। आप देखो 300 प्लस का टारगेट रखोगे तो आप 250 पे जाओगे, आप 360 का टारगेट रखोगे तो आप पूरा पढ़ोगे, और पूरा पढ़ोगे तो 340 तक के आप स्कोर लेके आ सकते हो बायो में। इसलिए टारगेट पूरा रखो ना बेटा, पूरा रखेंगे तो हम पूरा पढ़ेंगे। कल का टेस्ट का टाइमिंग मुझे पता नहीं है क्या है, ऑफिशियल मैसेज आ जाएगा आपको, सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। ओके, हाँ, 11 बजे ही होता है शायद आप लोगों का टाइम, शायद वही होगा। हाँ ठीक है, मिल जाएगा टाइम। चलो, तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है, आपने बहुत से लोगों ने ए और बी दिए थे, बट इसका आंसर ए आ रहा है। ए आने का रीजन क्या है वो भी बता देता हूँ। असर्शन क्या कहता है, maximum amount of carbon dioxide is converted into bicarbonate ion in RBC. हाँ बेटा, आरबीसी में कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम है और कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड H2O के साथ जब रिएक्ट करता है तो H2CO3 बनाता है, समझ गए, जो कि H प्लस और HCO3 माइनस आयन में कन्वर्ट हो जाता है। तो कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की वजह से मैक्सिमम अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड का कन्वर्सन होगा। चलो ये तो सही है। फिर उसी के साथ साथ आरबीसी जो है बेटा कंटेन होता है वेरी हाई कंसंट्रेशन, किस चीज का बेटा, एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेज। तो अब मुझे बताओ कि यदि कार्बोनिक एनहाइड्रेज यदि नहीं रहा तो आरबीसी मैक्सिमम अमाउंट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे इसको हमने नेगेटिव किए तो इस पे अफेक्ट हो रहा है, मींस इसका आंसर जो है वो क्या आएगा, ए आएगा, बी नहीं आएगा। समझ में आ गया? ओके, अब इसका आंसर ए क्यों आ रहा है समझ में आ गया होगा आप लोगों को। मजा आ रहा है ना बेटा क्वेश्चन सॉल्व करने में, इंटरेस्टिंग है कि नहीं है? चलो तो फाइनली अब हम थोड़ा सा कुछ अलग टाइप से सारी चीजें देखते हैं।
अब हम लोग बेटा हमारा जो चैप्टर है लास्ट वाला सर्कुलेशन उसे रिवाइज कर लेते हैं। ओके, हाँ, तो बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन का अभी तक के हम लोगों ने स्टडी किए हैं। और बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन जिसमें फर्स्टली यदि हम लोग देखें तो यहाँ पे आता है वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू, जिसमें बेटा वेस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू के टू टाइप आते हैं। वेस्कुलर मतलब जो ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होगा, तो इसमें एक तो ब्लड आता है हमारा, ओके, और ब्लड के साथ ही साथ इसमें क्या आता है, लिम्फ आता है, ठीक। तो अब हम लोग सबसे पहले यहाँ पे ब्लड का स्टडी करेंगे, और ब्लड का स्टडी जो है इसमें स्टडी ऑफ ब्लड जो कि हीमेटोलॉजी कहलाता है, ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी समझाया, ठीक है। अब हीमेटोलॉजी का यदि प्रोसेस देखें तो ब्लड जो है, आपको मैंने इस तरह से एक डायग्राम बनाया था लास्ट टाइम बोन का, और बोन का ये जो डायग्राम था आपको याद होगा कि यहाँ पे मैंने बोन मेरो आपको बताया था, और बोन मेरो में एक प्रोसेस होता है आरबीसी के फॉर्मेशन का जिसे एरिथ्रोपोएसिस कहते हैं। बट ब्लड के फॉर्मेशन का जो प्रोसेस होता है जो बोन मेरो में होगा उसके लिए टर्म यूज होता है, वो कहलाता है हीमोपोएसिस, जो कि कहाँ हो रहा है, बोन मेरो में हो रहा है। तो आप लोगों को ये याद रखना है बेटा, क्या चीज हीमोपोएसिस क्या होता है ये आप लोग याद रखेंगे। हीमोपोएसिस के बाद फिर हम लोग यहाँ पे क्या चीज, कलर हम देखें ब्लड का तो रेड होता है, 7.4 पीएच मीन स्लाइटली अल्कलाइन होता है, ठीक है। वॉल्यूम जो है बेटा 5 से 6 लीटर मेल में और 4 से 5 लीटर फीमेल में होता है। रीजन इसका मैंने बताया था आपको, फीमेल में ब्लड का कम होने के का रीजन एक तो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, और मेल में ब्लड का रीजन ज्यादा होने का रीजन सबसे बड़ा है बेटा टेस्टोस्टेरोन। तो ये हार्मोन जो है बेटा टेस्टोस्टेरोन, वो ब्लड के फॉर्मेशन को इंप्रूव करता है, इंक्रीज करता है। ओके, जो पार्ट मैं बता रहा हूं उसी पार्ट को फोकस करना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखिए ब्लड की यदि हम बात करें तो ब्लड में इसका हम लोग डायरेक्टली कंपोजिशन देखेंगे अभी। तो कंपोजिशन में एक लिक्विड पार्ट होता है जिसे मैट्रिक्स या प्लाज्मा कहते हैं, जो 55% होता है। सॉलिड पार्ट जिसे ब्लड कार्पसल्स कहते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स आता है इसमें, जो कि 45% होता है।
ठीक है। फिर इसके बाद जो मैट्रिक्स जो होता है प्लाज्मा में यदि हम देखें तो पहली चीज तो ये पेल येलो कलर का होता है। रीजन ये भी बताया था मैंने, यूरोबिल क्या है, यूरोबिलिनोजन, एक बिलिरुबिन जो होता है, ठीक है, यूरिकोबिलिन्स भी हम कहते हैं इसे, ओके। इसकी वजह से यहाँ पे क्या चीज देखने को मिलेगा। बेटा ईसा माइक ऑफ कर दो। फिर इसके बाद हम और आगे बढ़ते हैं। देखो एक एक पार्ट जो ऑलरेडी मैं समझा चुका हूँ उसको रिवाइज करा रहा हूँ, सेम पीडीएफ आपको मिल जाएगा। कंपोजिशन यदि हम देखें प्लाज्मा का तो इसमें वाटर 90 से 92 परसेंट और जितना भी सॉलिड पार्ट है जो कि 8 टू 10 परसेंट आता है। 8 टू 10 परसेंट में बेटा प्रोटीन भी आता है, न्यूट्रिएंट्स भी आते हैं और आयंस भी आते हैं। प्रोटीन के तीन टाइप बताया था, न्यूट्रिएंट्स में ग्लूकोज और अमाइनो एसिड आएगा और आयंस में सोडियम क्लोराइड और बाइकार्बोनेट, ये सब आपको मिल सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे प्रोटीन। तो प्रोटीन की बात करें तो सिक्स से लेके सेवन परसेंट तक के प्रोटीन होता है। मीन्स मैक्सिमम अमाउंट में यहाँ पे यदि सॉलिड पार्ट में हम देखें तो क्या प्रेजेंट होगा, प्रोटीन ही होगा, जिसमें से एल्बुमिन सबसे ज्यादा होता है बेटा, और सबसे कम जो होता है वो होता है क्या चीज, ग्लोबुलिन्स, ठीक है। हाँ, तो सबसे ज्यादा जो सिंथेसाइज होगा एल्बुमिन होगा, इसके बाद ग्लोबुलिन्स रहता है, और सबसे कम जो है फाइब्रिनोजन देखे थे हमने, याद है, तो वो होता है। तो पहली चीज तो यहाँ पे यदि हम देखें तो एल्बुमिन जो है लीवर से सिंथेसिस होता है, ये एक प्लाज्मा प्रोटीन है। क्यों? क्योंकि ये हमारा blood colloidal osmotic pressure BCOP, ठीक है, ये मेंटेन करके रखता है। इसको सिंपल टर्म में यदि हम समझे तो इसका रोल क्या है, ये हमारा ऑस्मोटिक बैलेंस जो है, ऑस्मोटिक बैलेंस मतलब हमारे बॉडी में वाटर का अमाउंट जो है उसे मेंटेन करके रखता है। कैसे मेंटेन करेगा, तो देखो ये जैसे कि ये ब्लड है, इसके साथ ही साथ इधर साइड हमारा ये टिश्यू है, ये सेल्स है हमारी, ओके। अब क्या होगा, हम जानते हैं कि यहाँ पे क्या चीज, ये जो सब्सटेंसेस है इसमें आरबीसी है, डब्ल्यूबीसी है, प्लेटलेट्स है, साथ ही साथ फूड और न्यूट्रिएंट्स से सारे सब्सटेंस यहाँ प्रेजेंट है। तो अभी क्या होगा, जब फाइनली यहाँ पे ये जो भी कंपोनेंट जो है यदि इसको इधर पास करना है तो ये इधर पास करेगा तो इसमें जितना भी जो सब्सटेंसेस है वो पहले इधर बाहर आएगा, मतलब वाटर भी आएगा और वाटर के साथ ही साथ जो भी यहाँ पे ऑक्सीजन कह लो और प्रोटीन कह लो वो भी आएगा, और फाइनली वो आने के बाद उसका क्या होगा, यहाँ पे इधर ट्रांसपोर्ट हो जाएगा।
तो यहाँ से वाटर बाहर निकला तो इस वाटर को वापस से खींचना भी तो पड़ेगा। तो जो रिटेन द वाटर कैपेसिटी जो होती है तो उसमें एल्बुमिन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इस तरह से क्या होगा, एल्बुमिन जो है वाटर के बैलेंस को मेंटेन करके रखता है, ठीक है। तो responsible for maintain blood colloidal osmotic pressure ये दिया हुआ है यहाँ पर, ओके। इसके बाद ग्लोबुलिन्स के बारे में मैंने आपको बताया था बेटा, ठीक है। परसेंटेज बेटा याद रहे तो ठीक है, नहीं रहे तो डोंट वरी, टेंशन ना लेना, जितना डाइजेस्ट होता है याद होता है याद रखो, ठीक है। थोड़ा सा कुछ पार्ट एडिशनल है जो मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ यहाँ पर। तो इसके बाद देखिए बेटा यहाँ पे क्या चीज क्या देख रहे हैं हम लोग, ग्लोबुलिन्स देख रहे हैं, जो कि ये भी लीवर से सिंथेसाइज होता है। साथ ही साथ बेटा लिम्फॉइड ऑर्गन, आगे चल के हम लोग लिम्फॉइड ऑर्गन के स्टडी करेंगे। लिम्फॉइड ऑर्गन की यदि बात करें तो एक स्प्लीन जो है बेटा ये लिम्फॉइड ऑर्गन होता है, एक थाइमस लिम्फॉइड ऑर्गन होता है, बोन मेरो भी बेटा लिम्फॉइड ऑर्गन होता है, समझ में आ गया। टॉन्सिल जो है ये भी लिम्फॉइड ऑर्गन होता है। पेयर पैचेस हमने पढ़े थे बेटा, वो भी लिम्फॉइड टिश्यू होता है, तो वो भी लिम्फॉइड ऑर्गन में आते हैं। तो इसमें लिम्फॉइड ऑर्गन दो टाइप के होते हैं, एक तो बेटा प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन और एक होता है सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन। ऐसे दो टाइप के लिम्फॉइड ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, समझ गए। तो लिम्फॉइड ऑर्गन और साथ ही साथ लीवर जो है, लीवर से ग्लोबुलिन्स का सिंथेसिस होगा, ठीक है। अब सिंथेसिस में मैंने आपको बताया था कि अल्फा, बीटा, गामा ऐसे अलग-अलग टाइप्स के ग्लोबुलिन होते हैं, तो ये सब हमको नहीं पढ़ना है। हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ जो पढ़ना है वो गामा ग्लोबुलिन्स पढ़ना है। और गामा ग्लोबुलिन्स में भी मैंने आपको बताया था कि ये जो है एंटीबॉडी होती है जिसे आईजीएस से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ये बैक्टीरिया को मारता है, ये वायरस को मारता है, ये टॉक्सिक सब्सटेंस को हमारे बॉडी से हटाता है। मतलब हमारे बॉडी में ये किस तरह से रोल प्ले करता है, हमारे बॉडी में ये डिफेंस मैकेनिज्म में रोल प्ले करेगा। तो हमारे बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म में एक तो आईजीजी आता है, आईजीए है, आईजीएम है, आईजीडी है, आईजीई है, इतने ग्लोबुलिन्स प्रेजेंट हैं। जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि आईजीई जो होता है जितना भी एलर्जी से रिलेटेड रिस्पॉन्स जो होता है ये मेंटेन करेगा, समझ गए। आईजीई जो है, ठीक है। इसी तरह से ये सारे डिटेल हम आगे के लेक्चर्स में वैसे भी स्टडी करेंगे, डोंट वरी, टेंशन ना लो। जैसे कि प्लेसेंटा को क्रॉस करने वाला जी है, हमारे सलाइवा में प्रेजेंट होता है, ये कोलेस्ट्रम जो होता है ना, जो मदर मिल्क होता है स्टार्टिंग के टाइम का, लैक्टेशन के टाइम का जो होता है, वो वहाँ पे आईजी ए होता है। ओके, तो ये डिटेल में हम लोग आगे समझेंगे। लिम्फॉइड ऑर्गन की थोड़ी इंफॉर्मेशन चाहिए। लिम्फॉइड ऑर्गन जो होता है बेटा, जैसे स्प्लीन जो है लिम्फॉइड ऑर्गन है, थाइमस जो है लिम्फॉइड ऑर्गन है, टॉन्सिल जो है लिम्फॉइड ऑर्गन है। इसका रोल क्या है बेटा? लिम्फोसाइट का प्रोडक्शन। और लिम्फोसाइट का जो प्रोडक्शन है, लिम्फोसाइट में एक बी लिम्फोसाइट होता है और एक टी लिम्फोसाइट। तो वैसे तो देखो ये दोनों भी लिम्फोसाइट का जो प्रोडक्शन है ये बोन मेरो में ही होता है, ठीक है। फिर बी लिम्फोसाइट बेटा बोन मेरो में ही मैच्योर हो जाएगा, बट टी लिम्फोसाइट डायरेक्टली कहाँ आएगा? थाइमस में, और थाइमस में आके मैच्योर होता है। मैच्योर होने के बाद बेटा टॉन्सिल्स, स्प्लीन, पेयर पैचेस में ये लिम्फॉइड सेल्स जो है, ठीक है, ये पहुँच जाएँगी। और पहुँचने के बाद यदि कोई बैक्टीरिया आता है तो उसको वहाँ पे मार देगा। आप देखना बेटा, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके किसी भी हैंड या किसी भी बॉडी के पार्ट में क्या कह सकते हैं, यदि कुछ इफेक्ट हुआ है, किस चीज का इफेक्ट हुआ है, जैसे कि फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया का, तो वो पर्टिकुलर एरिया में स्वेलिंग आ जाती है, तो एक रिस्पॉन्स होता है बेटा हमारे लिम्फॉइड ऑर्गन का। ओके, तो ये पार्ट हम लोगों ने इंट्रोडक्टरी पार्ट में स्टडी किए थे। प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजन दोनों भी ब्लड में प्रेजेंट होते हैं, दोनों का रोल बेटा ब्लड को क्लॉट करने में हेल्प करता है, ठीक है। ब्लड की क्लॉटिंग में क्या करेंगे, ये हेल्प करते हैं। ये यहाँ पे दिया हुआ है, help in the blood clotting, इतना याद रखो। इतने पार्ट में समझ में आ गया सभी को? किसी को कोई डाउट है? ये सारा इंफॉर्मेशन मैंने आपको already with the help of board lectures जो है समझाया हो, और बहुत अच्छे से सभी का क्लियर भी है वैसे, ठीक है। बट क्या है, जो पढ़े हैं थोड़ा सा हमको थ्योरी में भी चाहिए होता है, तो ये नोट्स आज आपको प्रोवाइड कर दूँगा बेटा मैं, ठीक है, आपके ग्रुप में मिल जाएँगे और ये इसी तरह से हाईलाइटेड फॉर्म में मिलेंगे आपको, तो आपको पढ़ने में बहुत अच्छी आसानी होगी। थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर इन एडिशनल टू एनसीईआरटी। यदि डाइजेस्ट होता है तो इसको रिफर करना, डाइजेस्ट नहीं होता है तो बिंदास छोड़ दो, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ो। लेकिन बेटा जो भी टेस्ट में मैं दूँगा तो टेस्ट में मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो भी दूँगा, ठीक है, और जो एनसीईआरटी वो भी दूँगा, ठीक है। तो चॉइस आपकी है, आप कितने रैंक में आना चाहते हो, ठीक है। 300 प्लस तो आप आसानी से ला सकते हो, एनसीईआरटी भी पढ़ोगे तो, अच्छे से एनसीईआरटी पढ़ोगे तो। ओके, रैबिट का नहीं पढ़ना है हम लोगों को, respiratory organ, don't worry, tension ना लो। हाँ, लेक्चर से नोट्स बना लिए हैं, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड बेटा, लेक्चर के नोट्स बनाए हैं तो बहुत अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ेंगे अभी। अब हम लोग यहाँ पे ब्लड कार्पसल्स के बारे में स्टडी करेंगे। तो ब्लड कार्पसल्स का यदि हम स्टडी करें तो आपको याद होगा ब्लड कार्पसल्स में मैंने आप लोगों को जो लास्ट टाइम एक्सप्लेन किया था, जिसमें एक आरबीसी आता है, डब्ल्यूबीसी आता है और एक आता है प्लेटलेट्स। आरबीसी को एरिथ्रोसाइट्स, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट और प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट कहते हैं। तो सबसे पहले बेटा यहाँ पे हम लोग आरबीसी का ही स्टडी करेंगे। ओके, आरबीसी के बारे में बात करते हैं थोड़ी सी। तो आरबीसी के यदि हम बात करें यहाँ पर, तो पहली चीज तो बेटा मैमेलियन आरबीसी कैसी होती है बताओ? बाइकॉनकेव होता है। ठीक है, आप आरबीसी को देखोगे तो आरबीसी जो है आपको कैसे बेटा, ये ऐसे जो है इसका शेप होता है। ठीक है, तो मैमेलियन आरबीसी जो है वो कैसा होता है? बाइकॉनकेव होती है। पहली चीज तो ये याद रखना है। साथ ही साथ सर्कुलर और नॉन न्यूक्लिएटेड होता है, मतलब आरबीसी सर्कुलर भी हो सकती है बट आरबीसी में न्यूक्लियस जो है प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, आरबीसी में गोल्जी बॉडी भी नहीं होती है, आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं होता है। माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा तो जितना ऑक्सीजन आएगा वो यूज नहीं कर पाएगा। ठीक है, इसमें ही बाकी के ऑर्गन नहीं रहेंगे तो इसलिए क्या है, मैक्सिमम अमाउंट में इसमें हीमोग्लोबिन को रखने के लिए जगह मिलेगी, तो ज्यादा से ज्यादा अमाउंट में यहाँ पे हीमोग्लोबिन हो सकता है। ठीक है, तो पहला पॉइंट तो हमको एक चीज सीधे सीधे समझ में आता है, क्या चीज, कि मैमेलियन आरबीसी जो है वो कैसी होती है, बाइकॉनकेव होती है, नॉन न्यूक्लिएटेड होती है। ठीक है, देखो इसमें एक चीज है, ओरिजिन के टाइम पे न्यूक्लियस इसमें प्रेजेंट है, दिख रहा है, बट जब मैच्योरेशन की प्रोसेस होती है तो जो न्यूक्लियस इसमें प्रेजेंट होता है ये क्या होता है, डीजनरेट हो जाता है। ठीक है, और बाइकॉनकेव की वजह से बेटा आरबीसी को ज्यादा से ज्यादा उसका सरफेस एरिया बढ़ा दिया जाता है। कैसे, यदि आप यहाँ पे इस तरह से ये ब्लड वेसल्स देखोगे और ये सर्कुलर रहेगा तो इसको सरफेस एरिया कम हो जाएगा, लेकिन यदि यहाँ पे आप लोग बाइकॉनकेव देखोगे तो इस तरह से क्या होगा, उसका सरफेस एरिया बढ़ गया, उतनी सी जगह में देखो कितने सारे आरबीसी आ गए। समझ गए? तो ये जनरल सा कंसेप्ट है, सिंपल लॉजिक है, एनसीईआरटी में लिख के देने की जरूरत नहीं है। तो आप लोग याद रख सकते हो कि बाइकॉनकेव की वजह से आरबीसी का सरफेस एरिया जो होता है वो क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। और यही सबसे बड़ा रीजन है कि आरबीसी जो है बेटा फोर से लेके 5.5 मिलियन आरबीसी जो है हमारे बॉडी में प्रेजेंट है। समझ में आ गया? क्योंकि एक क्वेश्चन तो ये भी आता है ना कि इतना अमाउंट आरबीसी का क्यों प्रेजेंट है, तो इतना अमाउंट आरबीसी का प्रेजेंट होने का सबसे बड़ा रीजन यही है कि आरबीसी का जो शेप जो होता है वो कैसा होता है, बाइकॉनकेव होता है। समझ गए? हाँ, तो न्यूक्लियस नहीं होने की वजह से तो मैंने पहले बताया कि ज्यादा से ज्यादा हीमोग्लोबिन इसमें होगा, लेकिन एक एक्सेप्शन है बेटा, कैमल और लामा जो होता है ये बाई कॉन्वेक्स होता है, ओवल शेप होता है और उसमें न्यूक्लियस भी होता है। यहाँ पे नहीं दिया बट न्यूक्लियस होता है, ये याद रखना।
ओके, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मैंने पहले बताया, ये भी एब्सेंट होता है, ठीक है। बाकी सारी चीजें छोड़ दो, ये इधर का कुछ भी पार्ट याद करने की जरूरत नहीं है, पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये आप छोड़ सकते हो। फिर हम लोग आते हैं बेटा, ये आरबीसी जो है, आरबीसी का ये मेम्ब्रेन है, इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। तो आरबीसी की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसके लिए एक टर्म बेटा, एक साइंटिस्ट है डो-, डोनम नाम का, उन्होंने आरबीसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सबसे पहले देखा था, इसलिए इसको डोनम मेम्ब्रेन के नाम से हम जानते हैं। तो ये हमको मालूम बेटा प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है, एक स्पेशल सब्सटेंस के लिए परमिएबल होती है, बट दूसरे सब्सटेंस को पास होने नहीं देता है। तो इसके लिए बेटा परमिएबल टू सम आयंस, जैसे क्लोरीन आयन आपने देखे थे ना, हैमबर्गर फिनोमिना देखे थे। तो हैमबर्गर फिनोमिना में हमने क्या देखे थे, ये ब्लड वेसल्स थी, इसमें हमने आरबीसी देखे थे। तो क्लोराइड बाहर जा रहा था क्या? नहीं, बाइकार्बोनेट बाहर जा रहा था, क्लोराइड अंदर आ रहा था, बट बाहर बेटा Na प्लस भी तो था, वो भी तो आ सकता था, बट वो आया क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि उसका रीजन यही है, क्लोराइड शिफ्ट मैकेनिज्म देखे थे ना, क्लोराइड और SCO3, इसके लिए परमिएबल है, बट पोटेशियम और Na प्लस जो होता है सोडियम, इसको अपने में से पास होने नहीं देता। इसको डोनम फिनोमिना भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि उसने मेम्ब्रेन को डिस्कवर्ड किया था और उसी के बेस पर, क्योंकि एक क्वेश्चन आपको ये भी आ सकता था कि सर क्यों ऐसा हो रहा है कि क्लोराइड अंदर आ रहा है और बाइकार्बोनेट बाहर जा रहा है, वहां पे सोडियम भी तो है, पोटेशियम भी तो है, ये भी तो वहां पे अंदर बाहर हो सकते हैं, बट हुआ क्या? नहीं हुआ। रीजन उसका आपको अभी समझ में आ गया होगा। तो आज का लेक्चर पिछले लेक्चर से कनेक्टेड है, रिलेटेड है बेटा, और जो भी इंफॉर्मेशन मिल रही है बहुत जरूरी है, समझे? क्योंकि हर एनसीईआरटी का एक स्टेटमेंट पे क्वेश्चन बनाए हम ऐसा क्यों है, तो उसका आंसर आज के लेक्चर में आप लोगों का। इसलिए मैं आपका आज का ये lecture with the help of slide ले रहा हूं ताकि आपको इंफॉर्मेशन सारी की सारी मिले। क्लियर हो गया? हाँ बेटा, फ्लोटिंग जो होता है वो भी हम देखेंगे, ANIMATION दिखा दूंगा, मुझे एक बार रिमाइंड करा देना बेटा, दिखा दूंगा मैं, ठीक है? एक बार मैसेज कर देना, मैं स्लाइड में ऐड कर दूंगा उस ANIMATION को। आगे बढ़ते हैं। ये वाला पार्ट आप डायरेक्टली छोड़ सकते हो, इसको छोड़ दो आप। अभी यहाँ पे देखिए आरबीसी जो है higher cell organelles, mitochondria, Golgi body absent होता है, ये भी मैंने पहले ही बता दिया आपको। एब्सेंस होता है माइटोकॉन्ड्रिया तो एरोबिक रेस्पिरेशन आरबीसी में नहीं होता, जिससे ऑक्सीजन का यूटिलाइजेशन नहीं होगा, तो मैक्सिमम अमाउंट में आरबीसी जो है वो टिश्यू को डिलीवर कर सकता है।
समझ गए? तो ये भी पार्ट मैंने एक्सप्लेन किया आपको। फिर उसके बाद नेक्स्ट देखिए बेटा, आरबीसी में जो ग्लाइकोलाइसिस जो होती है, आरबीसी में ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस प्रेजेंट होती है, बट क्रेब साइकिल नहीं होगा। ग्लाइकोलाइसिस मतलब ग्लूकोज को तोड़ना है तो आरबीसी में हो जाएगी, बट क्रेब साइकिल के लिए ऑक्सीजन यूज होता है, तो क्रेब साइकिल आरबीसी में नहीं होता। आधा प्रोसेस जो है सेलुलर रेस्पिरेशन का वो आरबीसी में हो सकता है, ये याद रखना बेटा। आरएच एंटीजन क्या होता है, इसके बाद हम लोग ब्लड ग्रुप का स्टडी करेंगे। तो ब्लड ग्रुप जब हम स्टडी करेंगे तो वहां पे बेटा आरबीसी की जो सरफेस होती है ना, वहां पे स्पेशल टाइप के प्रोटीन होते हैं, ठीक है, जिसे कहते हैं एंटीजन, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे जो प्रोटीन होते हैं, किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसके पास ए एंटीजन प्रेजेंट है, किसी के पास ब्लड ग्रुप बी है तो उसके पास बी एंटीजन प्रेजेंट है, किसी के पास ब्लड ग्रुप ओ है तो उसके पास कोई भी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है, किसी का ब्लड ग्रुप पॉजिटिव है तो उसके पास आरएच एंटीजन प्रेजेंट है, किसी का ब्लड ग्रुप नेगेटिव है तो उसके पास आरएच एंटीजन भी प्रेजेंट नहीं है। ये वाला पार्ट मैं ब्लड ग्रुप में आप लोगों को डिटेल में ले लूंगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। इतना पार्ट बेटा क्लियर हुआ क्या? रिस्पॉन्स करेंगे तब हम आगे बढ़ते हैं। चलो वेरी गुड। नेक्स्ट पार्ट देखिए बेटा, सिंगल आरबीसी मैंने बताया था पेल येलो कलर की होती है, लेकिन ग्रुप में रहा तो ये रेड कलर की दिखती है। आरबीसी में कलर किसकी वजह से आता है? हीमोग्लोबिन की वजह से आता है, ठीक है। अब कितना हीमोग्लोबिन प्रेजेंट होता है ये वाला पार्ट छोड़ दो, ये आपको नहीं पूछा जाएगा। मॉलिक्यूलर वेट जो है ये भी छोड़ दो, ये भी नहीं पूछा जाएगा। कंपोजिशन जो है किसका कितना है ये भी छोड़ दो, ये भी नहीं पूछा जाएगा। इतना पार्ट आप बिंदास छोड़ सकते हो बेटा, कोई जरूरत नहीं पढ़ने की। हीमोग्लोबिन जो बेटा जिसमें हीम होता है और ग्लोबिन होता है, ये कितना परसेंट है ये याद नहीं रखना, क्योंकि इतना सारा याद नहीं रहने वाला आपको दो साल के बाद, ठीक है। तो सिर्फ हीमोग्लोबिन में हीम और ग्लोबिन होता है, ये याद रखो। अब हीम जो है बेटा, हीम एक आयरन पोरफायरिन कॉम्प्लेक्स है। आयरन पोरफायरिन कॉम्प्लेक्स मतलब यहाँ पे सेंटर में इस तरह से आयरन रहेगा, चारों तरफ यहाँ पे नाइट्रोजन होते हैं इस तरह से, और नाइट्रोजन के बाद फिर ये इस तरह से एक स्ट्रक्चर बनता है। तो कंप्लीट एक स्ट्रक्चर जो है बेटा एक पायरोल रिंग बनती है, तो इस तरह से टेट्रा पायरोल रिंग बनती है, तो ये पोरफायरिन स्ट्रक्चर फॉर्म करता है आगे चल के। तो इसमें एक आयरन होता है बेटा जो कि एफ ई टू प्लस के फॉर्म में होता है, ठीक है। और इस तरह से एक हीमोग्लोबिन जो है चार ऑक्सीजन को कैरी कर सकता है। आपको याद होगा मैंने इस तरह से एफ ई और इसके साथ ऐसा आपको मैंने ऑक्सीजन कैरियर में ऐसे बताया था फोर साइट, याद आ रही है ब्रीथिंग में?
तो कैसे कैरी करता है वो बताया था मैंने। नेक्स्ट है ग्लोबिन। ग्लोबिन जो होता है बेटा, इसमें ग्लोबिन की बात करें बेटा, ये एक प्रोटीन है, मतलब इसमें फोर पॉलीपेप्टाइड होती है, जिसमें दो अल्फा और दो बीटा होती है। अल्फा और बीटा यदि हम देखें तो थोड़ा सा यहाँ पे कंसेप्ट समझ लेते हैं पहले। आपको याद होगा बेटा, हम लोगों ने यहाँ पे क्या चीज, प्रोटीन का स्टडी किए थे। अब प्रोटीन क्या होता है बेटा, पॉलीमर ऑफ अमाइनो एसिड होता है। मीन्स यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे अमाइनो एसिड जब ज्वाइन होंगे तब जाके एक प्रोटीन बनता है, ये आप जानते हो। तो इसी तरह से बेटा हीमोग्लोबिन, तो ग्लोबिन जो है ये एक प्रोटीन है, तो ग्लोबिन जो है अपने आप नहीं बना बेटा। हीमोग्लोबिन मतलब ग्लोबिन मतलब इसमें जो प्रोटीन जो फॉर्म हुआ इसमें दो अल्फा चेन और दो बीटा चेन होंगी। तो ये कितने अमाइनो एसिड बेटा अल्फा चेन में होते हैं और कितने अमाइनो एसिड बीटा चेन में होती है, एग्जाम में आ सकता है। तो अल्फा चेन की यदि हम बात करें तो अल्फा चेन और बीटा चेन, तो एक 146 अमाइनो एसिड जो है वो अल्फा चेन में, ठीक है, 141 अल्फा चेन में और 146 जो होते हैं वो बीटा चेन में प्रेजेंट होते हैं। तो अल्फा में कितना आएगा बेटा, 141 अमाइनो एसिड होता है, और बीटा में कितना आएगा, 146 अमाइनो एसिड प्रेजेंट होते हैं। ये याद रखना बेटा, ठीक है। चाहो तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हो। प्रोटीन अमाइनो एसिड से बना है। हीमोग्लोबिन में ग्लोबिन एक प्रोटीन है जो दो अल्फा और दो बीटा चेन से बना हुआ है, ठीक है। तो ये अल्फा और बीटा पॉलीपेप्टाइड हो गई। अल्फा में 141 और बीटा में 146 अमाइनो एसिड होते हैं। बाकी सब छोड़ दो, कोई जरूरत नहीं है सब पढ़ने की, ठीक है। अब पॉलीपेप्टाइड चेन के हिसाब से हीमोग्लोबिन के जो टाइप्स बताए ये भी छोड़ दो, ये भी कोई नीड नहीं है पढ़ने का, ठीक है। इतना नहीं पढ़ना है बेटा, ठीक है। जो एग्जाम में आते वही पढ़ना है, नहीं तो आप सब पढ़ोगे तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। इतना याद नहीं रख पाएगा ना बेटा हमारा ब्रेन, ठीक है। तो जो चीज इंपॉर्टेंट है उतना ही हमको पढ़ना है। आरबीसी का साइज मैंने बताया था बेटा सेवन से लेके एट माइक्रोन के आसपास, एग्जैक्ट यहाँ पे बताया है सेवन पॉइंट फाइव माइक्रोन, ये याद रखना है। अब आरबीसी का साइज चेंज होता तो क्या होता है वो हमको नहीं पढ़ना है, ठीक है। हाँ, लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी होगा, आयरन का डेफिशिएंसी होगा तो क्या हो सकता है बेटा, तो विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी होगा तो आरबीसी का साइज बढ़ जाता है, ठीक है। नॉर्मल साइज जो होता है चेंज हुआ तो उसके लिए टर्म है, तो यहाँ पे बढ़ गया तो मैक्रो और छोटा हो गया तो माइक्रोसाइट कहते हैं। आयरन का डेफिशिएंसी होता है बेटा तो माइक्रोसाइट, तो इसको माइक्रोसाइटिक एनीमिया भी कह सकते हैं टर्म, ठीक है। क्योंकि क्या होता है बेटा, ये आयरन यदि कम है, कम है मतलब क्या है, ये डिस्ट्रॉय होगा कहाँ पे, स्प्लीन में, तो आरबीसी का अमाउंट जो है क्या है, दिस अमाउंट जो है हीमोग्लोबिन। क्यों? क्योंकि आयरन नहीं रहा तो हीमोग्लोबिन कम होगा, हीमोग्लोबिन कम रहा तो आरबीसी कम रहेंगे, कम रहेंगे तो इस तरह से एचबी अमाउंट आरबीसी में डिक्रीज हो जाता है। तो हीमोग्लोबिन के काउंट के अकॉर्डिंग कितना है हमारा ब्लड जो है वो हम कैलकुलेट कर सकते हैं। जो ब्लड डोनेट करते हैं ना तो सबसे पहले हीमोग्लोबिन टेस्ट चेक करना पड़ता है, कितना हीमोग्लोबिन आ रहा है, मेल फीमेल में वेरी करता है, ठीक है। फीमेल में 11 से 16 और मेल में 12 या 13 से 17 18 के आसपास चाहिए, एक नॉर्मल रेंज रहती है, उतना हीमोग्लोबिन है मतलब पर्सन ब्लड डोनेट कर सकता है, पर्सन की बॉडी में सफिशिएंट अमाउंट में ब्लड है। कम आता है, 10 से बिलो आता है तो उसको ब्लड देना पड़ता है बेटा, ठीक है। 10 तक के चलता है, 10 9 चलता है, लेकिन उससे कम हुआ 8 हो गया तो फिर क्रिटिकल कंडीशन है, फिर बाहर से उसको ब्लड लेना पड़ेगा, समझ गए। आरबीसी का शेप हम जानते हो बाइकॉनकेव होता है, ठीक है। ये चेंज होने की वजह से क्या होता है ये नहीं पढ़ना। हाँ, यूरेमिया बेटा हम लोग एक्सक्रीशन में भी पढ़ेंगे, ठीक है, यूरेमिया, बट यहाँ पे यूरेमिया का टर्म ही अलग दिया, ये भी नहीं पढ़ना है आप लोगों को। सिकल सेल एनीमिया हम लोग जेनेटिक्स में पढ़ेंगे बेटा। आरबीसी सिकल शेप में हो जाती है, जैसे ये मून है ना, तो मून का हाफ मून शेप जो होता है ऐसी आरबीसी हो जाती है, तो इसको सिकल सेल शेप कहते हैं। सिकल सेल एनीमिया एक जेनेटिक डिसऑर्डर है बेटा, ये हम लोग जेनेटिक्स में स्टडी करेंगे, बाकी हमको और कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। अब ये क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना तो वैसे मैंने ऑलरेडी हाईलाइट किया हूँ, यदि बाई चांस आप लोग पीडीएफ से पढ़ोगे तो एक बार वीडियो देख लेना, मार्क कर लेना। आरबीसी काउंट मैंने बताया था ह्यूमन मेल में 5.5, ह्यूमन फीमेल में 4.5, दो एनसीईआरटी में दिया है, ये इतना याद रख सकते हो। न्यूबॉर्न का आता नहीं है, रैबिट का बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, फ्रॉक का बिल्कुल भी नहीं पढ़ना, ठीक है। यदि याद कर सकते हो तो आप न्यूबॉर्न याद कर लो, इतना याद कर लो, नहीं तो सिर्फ दो ही याद करो, सफिशियंट है। क्योंकि देखो अभी आप जो जो उसमें पढ़ लोगे, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, समझ गए, तो बाद में फिर क्या होगा इतना याद नहीं रहेगा, तो कचरा नहीं करना हमारे ब्रेन को। विटामिन बी ट्वेल्व का डेफिशिएंसी मैंने बताया था मैक्रोसाइटिक एनीमिया होता है। आयरन का डेफिशिएंसी माइक्रोसाइटिक एनीमिया होता है। ब्लड यदि ज्यादा हो गया तो छोड़ दो, क्या होता है, जरूरत ही नहीं है। हमने दूसरा टर्म जो मेन पढ़े हैं, आरबीसी काउंट कम और ज्यादा होते तो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आरबीसी के फॉर्मेशन को एरिथ्रोपोइसिस कहते हैं, ये हम लोग पढ़े हैं। आरबीसी का फॉर्मेशन के लिए erythropoietic organ means bone marrow, जहां पर भी आरबीसी का फॉर्मेशन होगा ये पढ़े। बट इसके लिए एक हार्मोन चाहिए बेटा, कौन सा, एरिथ्रोपोइटिन, जो कि किडनी से आता है बेटा, ये हम लोगों ने देखे। सबसे पहले आरबीसी जो बनता है ना, सबसे पहले आरबीसी जो फॉर्म होता है मींस कहाँ पे, वो अपना यॉक सेक, मतलब न्यूबॉर्न की बात करें ना फीटस, तो उसमें यॉक जो होता है ना, यॉक सेक, तो सबसे पहले आरबीसी वहां बनती है बेटा, ठीक है। एम्ब्रियोनिक लाइफ में, क्योंकि देखो हमारा बोन मेरो तो डेवलप नहीं हुआ, तो इसके अलावा लीवर, स्प्लीन, प्लेसेंटा, थाइमस, ये सब आरबीसी बनाते हैं शुरुआत में, लेकिन एडल्ट होने के बाद ये सब काम करना बंद कर देते हैं। तो फाइनली कहाँ पे बेटा, हमारा जो बोन मेरो है वहां पे आरबीसी बनेगी, इतना ही याद रखो। आरबीसी डिस्ट्रॉय होता है स्प्लीन में, इसलिए इसे ग्रेवयार्ड ऑफ आरबीसी कहते हैं। और ये एक्सेस ब्लड यदि रहा तो उसको स्टोर भी करके रखता है, इसलिए इसे ब्लड बैंक भी कहते हैं। तो आरबीसी के रिस्पेक्ट में इतना पार्ट पढ़े बेटा हम लोगों ने आज, समझ गए। तो इतना ही याद रखो आज के लिए, क्योंकि डब्ल्यूबीसी वाला पार्ट हम कल देखेंगे।
समझे? क्योंकि डब्ल्यूबीसी के पॉइंट्स जो हैं और भी कुछ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं, वो हम देख लेंगे। एक साथ बहुत सारा पढ़ाऊँगा, ब्रेन पूरा गार्बेज हो जाएगा। इतना आप रिवाइज करके आओगे बेटा, ये नोट्स में आज शेयर कर दूँगा, ठीक है? तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं आप लोगों का ओरल टेस्ट लूँगा। वैसे तो कल आपका टेस्ट है, नेक्स्ट शायद हमारा ट्यूसडे पेपर रहेगा, ट्यूसडे क्लास रहेगा, तो ट्यूसडे आप लोगों का दो टास्क रहेगा। पहले तो पेपर के जो भी डाउट रहेंगे, जो भी डाउट है, ठीक है, आज आप लोगों को, कल आप लोगों को पेपर देने के बाद एक तो करेक्शन ऐसा लिखना कि सर हमको इसमें करेक्शन लग रहा है और आपको ऐसा समझ में नहीं आ रहा कि करेक्शन है या फिर नहीं है, तो उसमें क्या है डाउट, तो आप लोग करेक्शन के नंबर और जो भी डाउट के नंबर है, क्वेश्चन नंबर मुझे आप शेयर कर दोगे, ठीक है। कल क्लास आपका पेपर हो जाएगा तो आप मुझसे पीडीएफ भी ले लेना, इमीडिएटली मैं आपको पीडीएफ शेयर कर दूँगा, समझे? ओके बेटा, मुझे आर्यन आप मुझे टेक्स्ट आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम पे टेक्स्ट कर देना, मैं ऐड कर दूँगा स्लाइड, समझे? समझ में आ गया बेटा? हाँ, न्यू बॉर्न में बेटा आरबीसी ज्यादा रहता है, बाकी सेल्स कम रहती है, ठीक है। मदर से ही ब्लड ट्रांसफर हो रहा था ना न्यू बॉर्न में, और बहुत सारे ऑर्गन है वहाँ पे बेटा आरबीसी के फॉर्मेशन के लिए, सिर्फ एक सिंगल ऑर्गन नहीं है। ये पढ़े ना हमने, स्प्लीन, प्लेसेंटा, थाइमस, लीवर, ये सब है, सारे के सारे आरबीसी बना रहे तो ज्यादा ही रहेगा। तो अब देखिए क्या चीज, डाउट के नंबर और करेक्शन के नंबर कल मुझे आ जाना चाहिए। उसके पहले यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो टेस्ट होने के बाद, ठीक है, मुझसे पीडीएफ ले लेना। फिर इसके बाद देखिए बेटा, ये पीडीएफ के बाद डाउट और करेक्शन के बाद एक और चीज, जब हम ट्यूसडे को मिलेंगे तो आप लोगों का होगा ओरल टेस्ट, और ओरल टेस्ट जो रहेगा ट्यूसडे को दो तरीके पे होगा। एक तो जितना भी आप लोग ब्रीथिंग का जो टेस्ट देंगे उस पे मैं आप लोगों से ओरली पूछूँगा, तो जितना भी पेपर है मैं आपसे ये पूछूँगा कि बेटा एनसीईआरटी से आया है या एनसीईआरटी के बाहर से आया है, और कितने क्वेश्चन एनसीईआरटी से आए, एनसीईआरटी का पेज नंबर और पैराग्राफ नंबर वो भी पूछूँगा आप लोगों से, समझे? इसलिए पेपर देख करके एनसीईआरटी सामने रखना और अच्छे से एक एक क्वेश्चन एनालाइज कर लेना। ट्यूसडे आप लोगों का मेन टेस्ट रहेगा, ये समझ लो, यानी ट्यूसडे को आप लोगों का वीडियो भी ऑन रहेगा और आप लोगों से एक एक क्वेश्चन पूछूँगा, बताओ इसका मतलब क्या है, एनसीईआरटी की कहाँ से आया है और इसको ये याद हुआ कि नहीं हुआ, और मैं आप लोगों का रिजल्ट भी सामने रखूँगा और किसके कौन से क्वेश्चन करेक्शन थे और कौन से गलत आपने सॉल्व किए वो सब बताऊँगा मैं आप लोगों को, समझ गए? क्लियर हुआ? इतना पार्ट रहेगा। और इसी के साथ साथ ये जो ब्लड मैंने पढ़ाया हूँ, कंप्लीट ब्लड जहाँ तक मैंने पढ़ा दिया हूँ, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, यहाँ तक के मुझे आप लोगों से पूरा याद करके चाहिए, ये भी आप लोगों का ओरल टेस्ट रहेगा, समझे? यानी आज अच्छे से बिल्कुल दम लगा के ब्रीथिंग पढ़ लो, और कल ब्रीथिंग होने के बाद अच्छे से पहले ब्रीथिंग का एनालिसिस कर लेना एनसीईआरटी से, और मंडे के दिन पूरा सर्कुलेशन पढ़ लेना, और ट्यूसडे अच्छे से रिवीजन करके आना दोनों भी चैप्टर। ओके, किसी को कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हो, अदरवाइज फाइनली आज का क्लास हम एंड करते हैं। फिर व्हाट्सअप नंबर नहीं है बेटा, जो टेलीग्राम का नंबर है वही व्हाट्सअप का नंबर है। बेटर ये रहेगा आप टेलीग्राम पे मैसेज कर दो मुझे।
ओके, पार्थ ये मॉड्यूल में पढ़ेंगे बेटा आपने एपनिस्टिक सेंटर, एपनिस्टिक ये एपन्यूसिस से रिलेटेड होता है, मीन्स जैसे जो ब्रीथिंग जो होता है ना, डीप ब्रीथिंग, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन जो करते हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड है एपनिसिस, एपनिया बोलते हैं जैसे, ये भी अपना ब्रेन ही रहेगा, मेडुला ही आएगा उसमें भी। और शुरुआत में किसी और का भी डाउट आया था, और किसी के कुछ डाउट है? चलो नहीं है तो फाइनली फिर एंड करते हैं आज का लेक्चर। चलो वेरी गुड बेटा, थैंक यू, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, हैव अ नाइस डे। अच्छा एक और डाउट आया है, किसका है डाउट? अथर्व का। अथर्व क्या है? Respiratory centre deliver origin derived, deliver derived, derived by, है ना। ये, ये भी जो डिराइव्ड होता है बेटा, ये अपना एग्जैक्ट अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, इसको क्या कहेंगे, ब्रीथिंग अपना जो आता है और digestion same as it is similar रहेगा, सर्कुलेशन मिडल रहेगा, याद नहीं आ रहा बेटा मुझे ये वाला, ठीक है। इससे रिलेटेड मैं आप लोगों का जो है क्या कहते हैं अपना ये होगा बेटा, अपने एनसीईआरटी में नहीं दिया है कैसे डिराइव्ड होता है, ठीक है, तो नीड नहीं है इसका। ओके अथर्व, कल ज्यादा क्वेश्चन क्या बोलना चाह रहे हो बेटा आर्यन, नहीं समझा मुझे। ब्रीथिंग पर ही रहेंगे ना बेटा, कंप्लीट ब्रीथिंग ही है, सारा आएगा एक एक पार्ट जितना पढ़ाया मैंने, टोटल ब्रीथिंग है, डाइजेशन नहीं है, सिर्फ ब्रीथिंग, एक ही चैप्टर है कल, समझे?
चलो तो फिर एंड करें फिर आज का क्लास है, और किसी को कुछ पूछना है? चलो फिर बाय।